हेल्दी रहिए, फिट रहिए, हमेशा हंसे मुस्कुराते रहिए। मैं आप सबकी राशि आप लोगों को वेट लॉस से रिगार्डिंग हेल्दी टिप्स देती रहती हूँ, जैसे मैंने अपने आप को बिल्कुल हेल्दी फिट किया। तो मतलब अगर आपको बिल्कुल ऐसे फ्लैट टमी चाहिए, अगर आप चाहते हो कि आपकी भी मेरी की तरह 44 से कमर एक्स्ट्रा स्मॉल पे आ जाए, तो आपको आ, कुछ चीजें करनी होगी। एक तो पानी सिप सिप करके पीना है, हेल्दी डाइट लेनी है, भूखा नहीं रखना अपने आप को। और वैसे भी सर्दियों में जो बेस्ट चीज होती है मोटापा कम करने की, वो क्या होती है कि सब्जियां बहुत अच्छी अच्छी आती हैं। तो जो गर्मियों में इतनी अच्छी सब्जियां, इतनी फ्रेश सब्जियां नहीं मिलती, कहीं कहीं पे मिल जाती है पर नॉर्मली नहीं मिलती है। तो इस सीजन का फायदा उठाइए। हम क्या गलती करते हैं, कहीं कहते हैं कि दी हमें आप ना, जिनको मैं डाइट देती हूँ, poha नहीं देते, ठीक है। तो मैं poha क्यों नहीं देती, क्योंकि poha जो ये सोचते हैं ना कि poha खाने से वेट कम होता है, तो ठीक है, पहले आप एक चीज समझ लीजिए, poha किससे बना होता है, ठीक है। जब राइस से वेट बढ़ सकता है तो पोहे से क्यों नहीं बढ़ सकता? और उसके अंदर आप क्या करते हो, ठीक है कड़ी पत्ता डाल लेते हो एक हेल्दी तरीके से, उसके बाद क्या करते हो, इतनी इतनी आप उसके अंदर पीनट्स डाल देते हो, ठीक है, जो आपकी ब्लोटिंग इश्यू बढ़ाएगा, जो आपका कॉन्स्टिपेशन लेवल बढ़ाएगा। साथ में poha, poha आपका digestion जो होता है उसको अच्छा नहीं करता। तो जो ये लोग गलती करते हैं कि सुबह सुबह जल्दी जल्दी में अपने बच्चों को भी, खुद को भी ये सोचते हैं कि जल्दी जल्दी में poha बन जाता है, तो ऐसे poha मत दीजिए, आपकी digestion की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी, आपको चीजें डाइजेस्ट नहीं होगी, आपको खट्टी डकारे, ब्लोटिंग और बहुत ज्यादा कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा। ये चीजें ट्राई करके देखना कि अगर आप नॉर्मल अगर poha खाते हो तो उस दिन आपको कॉन्स्टिपेशन जरूर होता है। तो आज मैं आप लोगों को अपना हेल्दी poha बताऊंगी कि मैं poha कैसे खाती हूँ। मैं पीनट्स भी बहुत कम खाती हूँ और मैं poha भी बहुत कम खाती हूँ। अगर रेशो देखी जाए तो मैं महीने में एक दो एक दो बार ही लेती हूँ। लेकिन अगर आप ऐसे हेल्दी तरीके से अपने आप को poha दोगे तो अच्छे तरीके से आप अपने इंचेस भी कम करोगे, अच्छे तरीके से आपके बच्चों को बहुत सारी सब्जियों का फायदा भी मिल जाएगा और बहुत अच्छे इंचेस आपके कम होंगे, weight loss भी आपका होगा बहुत सारे फाइबर के साथ। तो लेकिन इसको आपने बनाना कैसा है वो मैं आपको अब बताती हूँ, तो प्लीज स्किप मत करना, सारी वीडियो पूरी देखना, क्योंकि मैंने भी बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट करके ही बनाया है। तो डियर, हमेशा एक चीज बोलती हूँ, कभी भी आप जो अपना मील होता है उसके साथ चाय कॉफी मत लीजिए। अगर आप poha के साथ भी अगर चाय कॉफी लोगे तो आपको ब्लोटिंग क्या बहुत ज्यादा हेल्थ इश्यूज बढ़ जाएंगे। तो कई क्या करते हैं, गलती क्या करते हैं, कई poha के साथ में ना दही ले लेते हैं। रॉन्ग, बिल्कुल रॉन्ग। आपने poha के साथ कर्ड भी नहीं लेनी है, ठीक है। तो आपको मैं बताती हूँ, ऐसे हेल्दी तरीके से अगर आप poha खाओगे तो बहुत अच्छे खासे अपने इंचेस लूज कर लोगे।
तो चलिए हेल्दी poha हम बनाते हैं। तो मैं कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप सरसों का तेल भी कर सकते हो, देसी घी भी कर सकते हो, पर जरा सा ही लेना है, आप देख सकते हो क्वांटिटी। और मैंने सिर्फ राई को यूज़ किया है, आप जीरा भी यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद कड़ी पत्ता हमेशा आपने धो के ही यूज़ करना है, तो आप इसमें अपनी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हो। और बिल्कुल जरा से ही आपने पीनट्स और कड़ी पत्ता और अपनी मिर्ची को ऐसे भून लेना है। तो आप ये मत सोचा कीजिए कि मत कम ऑयल का खाना टेस्टी नहीं होता। तो ऐसे आपने बहुत सारी वेजिटेबल्स ले लेनी है। आप देख सकते हो कि बिल्कुल गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, चकुंदर, मतलब कॉर्न, पीस और बीन्स, सब कुछ, पूरी जितनी भी सब्जियां आपके घर में होती है, आप इनको रात को भी कट करके रख सकते हो ताकि सुबह सुबह आपके बच्चे के टिफिन में भी हेल्दी ऑप्शन जाए और आपकी जो weight loss journey है वो भी इजी हो जाए कि आपको दो दो खाने ना बनाने पड़े। तो फैमिली में ऐसे हेल्दी खाना की आदत जरूर डालिए। तो आपने सबसे पहले ऐसे अनियंस ले लेने हैं, तो उनको अच्छी तरह से भूनना है। तो सारी चीज़ों को ज़्यादा ओवर कुक्ड नहीं करना, आपने हल्का हल्का ही कुक करना है ताकि जो इनका क्रंचीपन है वो बना रहे। तो कैरेट को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने कैरेट और पीस को पहले ही डाल दिया है। अब इनको अच्छी तरह से भून लेते हैं। तो अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़रूरी होता है। इतना बिल्कुल जो देख सकते हो बिल्कुल थोड़ा ही मैंने poha लिया है और इसे पानी में भिगो के रख देते हैं। इसे कोई गर्म पानी वगैरह में भिगोने की ज़रूरत नहीं होती, नॉर्मल में भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो अब ये जरा से स्टीम हो चुके हैं। अब इसमें और वेजिटेबल्स डाल देते हैं, पर किसी भी वेजिटेबल को आपने ओवर कुक नहीं करना। अब अच्छी तरह से आप देख सकते हो शिमला मिर्च, बीन्स, चुकंदर, कॉर्न कॉर्न मैंने इसमें थोड़ा सा बॉईल कर लिया था इनको सेपरेट पहले, और इनको अच्छी तरह से स्टीम के लिए कुछ देर के लिए ढक के रख देना है। आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से ये कुक हो चुके हैं। तो हल्की सी देगी मिर्च मैंने इसके अंदर डाली है, थोड़ी सी आप कच्ची हल्दी भी यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल हल्दी भी। फैट कटर मसाला ज़रूर डाला कीजिए और थोड़ा सा नमक। नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो और भी वेजिटेबल्स इवन चिली इसके अंदर डाली है और ब्रोकली भी मेरे पास है तो मैंने ब्रोकली भी डाल दी है। तो वैसे भी बच्चे नहीं खाते तो आपके हिसाब से भी ऐसे अगर हम उन्हें देंगे तो पनीर हो, पनीर भी आप डाल सकते हो। उसके बाद आपने इसके अंदर poha डाल देना है। तो इसको ज़्यादा आपने उल्ट पुलट नहीं करना, तो इसका टेस्ट थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है। तो आप इन्हें मिक्स करके बस गैस बंद करने से बस एक मिनट के लिए आपको इसको ऐसे ढक के पकाना है और ये बहुत जल्दी बन जाता है। पर हम गलती कहाँ करते हैं वो मैं अब आपको बताती हूँ। हम ऐसे कटोरी में खाते हैं, ये बिल्कुल गलत होता है, क्योंकि कटोरी में जब हम poha खाते हैं या कुछ भी खाते हैं तो वो हम जल्दबाजी में खाते हैं। हमेशा अपने आप को स्पेशल समझा कीजिए, और हमेशा आपको बोलती हूँ चॉप्ड अनियन जरूर लिया कीजिए। ऐसे अपने आप को आपने प्लेट में अच्छी तरह से प्रेजेंट करके खाना देना है। आप इतनी मेहनत करते हो तो खुद के ऊपर मेहनत कीजिए। कटोरी में आप ना खा के ऐसे प्लेट में अच्छी तरह से चॉप्ड अनियन के साथ बहुत अच्छी तरह से, जैसे वेजिटेबल आपने poha बनाया, वेजिटेबल खिचड़ी बनाई है, वेजिटेबल राइस बनाइए, और आपको 32 टाइम्स च्यू करने में बहुत इजी हो जाएगा। तो और भी अगर आपको रेसिपी ऐसी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, मैं जरूर आपको दूंगी।
तो देखा आपने कितना इजी होता है। रात को सब्जियां कट करके रख लीजिए, सुबह आपने बस उसको अच्छे से जरा सा तड़का लगाना है। Poha तो दो मिनट में ही आपका पानी में डालो हो जाता है। और एक और चीज, हमेशा चीजों को कट करके आपने अच्छी तरह से चबा चबा के खाना है ना। अभी आपको एक ही चीज बोलूंगी, बहुत अच्छी गाजर आ रही है तो गाजर को भी बहुत अच्छी तरह से जितना हो सके फायदा उठाइए। तो ये जाने से पहले ये रेड रेड जो गाजर होती है आपकी स्किन बहुत अच्छी कर देगी और आपको वेट लॉस में भी बहुत ज्यादा फायदा देगी। और फ्रेंड्स, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको खाते पीते और बिना कोई तामझाम के, बिना कोई खर्चा किए, बिना किसी जिम एक्सरसाइज के बहुत अच्छा खाना खा के, हेल्दी खाना खा के अपना वेट लॉस करना है तो हेल्दी रहिए, फिट रहिए, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए। और एक जिंदगी है, इस एक जिंदगी को ये सोच के जीना है कि हेल्दी खाएंगे भी और हेल्दी रहेंगे भी। तो बाय बाय टू ऑल। और प्रॉमिस कीजिए अपने आप से कि मैं अपने आप को भी, अपनी फैमिली को भी, सबको हेल्दी फूड दूंगी। Bye bye to all.